हिन्दू आर्मी ने अक्षय कुमार को भी नहीं छोड़ा। अक्षय कुमार को मारने वाले पर रखा 10 लाख का इनाम। लगेगी आग तो आएँगे घर कई जद में। यहाँ सिर्फ़ हमारा ही मका थोड़ी ना है। चले तो थे शाहरुख खान को पाकिस्तान भेजने, लेकिन अब अक्षय कुमार को जूते मारने को तैयार हैं। बेचारे अक्षय कुमार को लगा था कि प्रधानमंत्री की वाहवाही करके और मोदी से पूछ के कि वो आम काट कर खाते हैं या फिर चूस के तो अंधभक्तों की टोली खुश हो जाएगी। लेकिन शायद अक्षय कुमार को ये नहीं पता था कि ये अंधभक्तों की टोली किसी की सगी नहीं होती। अक्षय कुमार सोचते थे कि गोदी मीडिया की तरह अगर वो भी मोदी की चाटुकारिता करे तो उनकी दुकान भी बड़ी आसानी से चल जाएगी। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि इस बार उन्हीं अंधभक्तों ने अक्षय कुमार को ऐसा लताड़ा कि पूरा बॉलीवुड भी सन में पड़ गया। दरअसल राष्ट्रीय हिंदू परिषद ने अक्षय कुमार को थप्पड़ मारने वाले को 10 लाख का इनाम देने का ऐलान किया है। दोस्तों, ये वही अक्षय कुमार हैं जिनका बॉलीवुड में बड़ा नाम है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अक्षय कुमार के बहुत बड़े फ़ैन हैं। मोदी खुद अक्षय कुमार की एक्टिंग की काफ़ी तारीफ़ करते नज़र आते हैं और साथ ही साथ अंधभक्त भी अक्षय कुमार की तारीफ़ करते नहीं थकते। लेकिन अब देखिए, अक्षय कुमार का क्या हाल हो गया है। जब से अक्षय कुमार टारगेट पर आए हैं, तब से लगातार कहा जा रहा है कि और पूछो, आम काट के खाते हैं या चूस के। दोस्तों, अक्षय कुमार की फ़िल्म ओ माई गॉड टू के खिलाफ विरोध प्रदर्शन शुरू हो गए हैं और उनके पुतले भी जलाए जा रहे हैं। फ़िल्म को बैन करने की मांग की जा रही है। राष्ट्रीय हिंदू परिषद भारत का कहना है कि अक्षय की फ़िल्म से हिंदुओं की धार्मिक भावनाएँ आहत हुई हैं। उन्होंने ये भी ऐलान किया है कि जो भी अक्षय कुमार को थप्पड़ मारेगा या उनके मुँह पर थूकेगा, उसे पूरे दस लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। आपको बता दें कि अक्षय कुमार की नई फ़िल्म O M G two cinema घरों में लगी हुई है। ये फ़िल्म सेक्स एजुकेशन के विषय पर बात करती है। वही फ़िल्म में अक्षय कुमार भगवान शिव का रोल निभा रहे हैं, मगर विषय की संवेदनशीलता को देखते हुए सेंसर बोर्ड ने फ़िल्म में 27 बदलाव करवाए। आदि पुरुष को लेकर जिस तरह की तीखी प्रतिक्रिया आई थी, उसके बाद से सेंसर बोर्ड सचेत हो गया था और इसीलिए उन्होंने ओ माई गॉड टू में भी अक्षय के रोल भगवान शिव से बदलकर भगवान शिव के दूत का करवा दिया। मगर लोगों को अब इससे भी दिक्कतें हैं। आपको बता दें कि आगरा में अक्षय कुमार के पुतले जलाए गए और ये भी धमकी दी गई कि वो फ़िल्म ओ एम जी टू दिखाने वाली थिएटर्स के बाहर विरोध करना बंद नहीं करेंगे। राष्ट्रीय हिंदू परिषद के अध्यक्ष गोविंद पराशर ने सेंसर बोर्ड और भारत सरकार से ओ एम जी टू को बैन करने की मांग की है। उन्होंने ये भी धमकी दी है कि अगर उनकी मांग पूरी नहीं होती तो विरोध प्रदर्शन को और तेज कर देंगे। वहीं इस हिंदू आउटफिट को फ़िल्म में अक्षय कुमार के किरदार के कुछ सीन्स पर आपत्ति है। फ़िल्म के ट्रेलर में अक्षय बालों में डेडलॉक और पाँव में बूट्स पहनते नज़र आ रहे हैं। साथ ही उन्होंने दुकान से कचौड़ी खरीदते और गंदे पानी के तालाब में नहाते भी दिखाया गया है। गोविंद पराशर का कहना है कि इन सीन्स में भगवान शिव का अपमान हुआ है। दोस्तों, जैसे ही चुनाव आते हैं, हिंदू मुस्लिम भी होना तेज हो जाता है। और अब तो आलम यह हो चुका है कि ये लोग ये तक नहीं देखते कि फ़िल्म किसकी आई है। अरे फ़िल्म अक्षय कुमार की है। वही अक्षय कुमार जो प्रधानमंत्री मोदी से सवाल करने से भी कतराते हैं। दोस्तों, आपको याद होगा कि जब नए संसद भवन का उद्घाटन था तो अक्षय कुमार ने बकायदा वीडियो जारी करके ट्वीट किया, जिसमें पीएम मोदी की उन्होंने जमकर तारीफ़ की। लेकिन दूसरी ही तरफ़ जब महिला पहलवान सड़कों पर थी, धरना प्रदर्शन कर रही थी, तब उनके लिए अक्षय कुमार का एक भी ट्वीट अभी तक नहीं आया। वहीं किस तरीके से ये लोग सरकार का बचाव करते हैं, वो किसी से अब छुपा नहीं है। लेकिन जब यही एक्टर खुद फंस जाए तो उनके बचाव में कौन खड़ा है? क्या मोदी सरकार अक्षय कुमार का बचाव करेगी? क्या विश्व हिंदू परिषद अपना बयान वापस लेगा? दोस्तों, ऐसे कई तरह के सवाल खड़े होते हैं, लेकिन आप इस पूरी खबर को लेकर क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करें और आपके अपने चैनल KABEER NEWS को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नमस्कार।